कि सवागत है सब का वाई मेरे दोस्तों वैल ग्रेड में आपका सवागत है तो मैं था अपने होटल के बाहर यार तो कितने दिन दो तिन दिन हो गए आयो लेकिन वैसे निकला नहीं दिलने कि आप बाहर निकलने को तो गर्मी बहुत ज्यादा थी अभी थोड़ा सा मौसम ठं अभिया तो इसमें रुका वहाँ भई ठीक है इतनी सरविश अच्छी नहीं है इसकी तो टाइम पास करने के लिए अच्छा है तो भई यह यहाँ पा सेंटर है जो मेरे पिछे क्या बोलते हैं चोंक है यहाँ पे लाइडिंग बहुत अच्छी होती है तो अच्छी होटल का जैसे केटल बगएर भी नहीं है चाह बनाने के लिए और फ्रेज बगएर भी नहीं है उसका आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा आपको यह करना पड़ेगा तो मैंने बोला कोई बात नहीं हम तो तीन-चार दिन रहने वाले हैं तो आगे से दिया रखेंग इस चीज का और आपके होटल को भी याद रखेंगे तो इसलिए फिर मैंने ना ज्यादा खाना पिना भाई यहां से आठी एरो मांग रहे हैं यह ब्रेक फास्ट का तो मैंने सोचा तो बार गया मैं अच्छा ब्रेक फास्ट कोफी चीनों वगरा जो भी चीज वाले सब्रेक फास्ट लाइं कि दीन लोगया यहां पर जो स्टूड़न जा एक जा रहे हैं लोगया पर तो इसके बाद कौन सी कंट्री है सर्भिया के बाद वो तो आपको बताऊंगा ठीक है पहले ता मैं मोस्को फिर टर्की टर्की के बाद फिर अभी बेल ग्रेड बेल ग्रेड से आगे अगर आपने सब्सक्राइब किया होगा तो आपको पता चली जाएगा कहां पे जा रहा तो आपको पांसो में बेच रहा है तो ये बंद हो चुके है या बहुत लोगा है इनके पास नोग पड़े हुए है बहुत ज्यादा वाराद है तो मिल रहा है तो क्या करेंगा मुझे तो चलेगा नहीं हमारी इंडिया में वह बंद हो जो बहुत जाए थैंक यू फो बहुत पुराना समान पड़ा हुए है कि आई मजब पे अगर आप लेना चाहते हो जैसे को चीज एंटिक चीज पुरानी नजरा जो हमें बजार में अभी नहीं मिलती है तो वह चीजें हैं यार कुछ यहां पर जो आप खरीद सकते हो कि जो अभी आपको नहीं मिलेगी हो यहां पर मिल जाएगी जैसे कि अभी आपने नोट देखा एक नोट कितना पुराना था तो भाई ऐसा ही है कि अच्छ वाता है है तो भाई अच्छ वाता है है कि अच्छ लोगी भाई यह भी यह एक जैसे रेस्टरेंट वगरा है यहां पर तो बच्चे छोड़े-छोड़े खेल पानी के साथ बहुत खेलते हैं वह देखां तो यहां पर जो लाइड वगरा लगी वही है तो कुटा भी केलर है भाई बच्चे बहुत खुश होते हैं यहार इस चीज को देखके जैसे पानी के साथ ना गर्मी में तो भाई हम आया है इधर यह सेंटर की तरफ जा रहा है यहार रोड तो भी देखते हैं जहां से लाइडिंग वेरा होती है ना में स्ट्रीट होती ह है तो वहां पे जा रहे हैं गोमने के लिए यह मेरे पीछेए वाई इस वहार अच्छा लग रहा है जा रहा है यहां कि यहां से जारा था बाई यह पिछे की कोई यहां पिटिंग भीर बे कर दो जैसे हमारे हैं चंडिगर में डिल्ली में आपको दिखाता हूं तो भी जा रही है यहां पर इनकी पारलिमेंट है आगे यहां पर पूरी मीटिंग बगरा होती है तो वह जा रहा हूं तो वह देखते हैं जार बहुत अच्छी लग रही है यहां से थोड़ा सा नजर आ रहा है तो मैं सुछ रहा हूं आगे जाओ New City यह देखेघा यार पूरा ब्यूँ थिसमागा दिफॉर निला आसमा नाजर भाह प्हए हुआ थो फ्रेंड उन पहुंचेंगे यहां पर पार्लिमेंट नो जिल अब भाह यह तो यह विशा है यह ही करना है बाई पुरा महल ही है यार यह मेरे पिछे मैक डॉनर है भाई वो तो आपको पता ही होगा तो यह देखिए पूरे नजारे हैं यार पिछे बेलग्रेड अगर आप पहुंच जाते तो इसा लगता है यार योर्प में गुम रहे हो तो अगर यहां पर भी गुम के अगर वापस चलेगे ना भाई आप तो आप कहीं का वीजा यह योर्प कंट्री का वीजा प्लाई करोगा तो बहुत इजी मज़ जाएगा आपको किया फूल लगा रखे हैं भाई यहां पर यह देखो भाई यह नहीं है भी आप इसको यहां पर कुत्ते को लाओगे और जो गुमा फिरा के चले जाओगे और वो गंद डालेगा ऐसा कुछ नहीं यह लिख रखा स्पेशिल ठीक है यह देखो यह देखो यह कि चले भाईब देखे हैं पुमा के गावा यह जए खाई पूंगा जांद मियर्टा कि रिख गया है यह भई यहां की स्ट्रीट यहां पर लोग पूरी रात गुमते हैं काते बीते हैं इन्जोय करते हैं तो यही चलता है भई पूरी रात इदर खाओ पियो मज़े कर सकते हो अब बीर पियो भई जो भी अब खाना बिना जाते हो आए यह लड़का लेकिन राजकपूर के जैसे ही है भई कर सकति हो अब डास कर दो कि अर दो खटाशा कप लूं प्रभस्ता पांग कर दो कि अर ए्रशगं कर दिसपी लिए के लूटी कर दो कर दो कर दो खल दो बाइन नाइट लाइफ इदर की तो सारे बैठे उन्जोय कर रहे हैं साडे नोग दस बुझने वाले हैं यह मेरे पिछे वो सिनमा होल है तो यह कोई म्यूजियम बगार है जहां पर मीडिंग बगार होती है इनकी सेंटर है तो मेरे पिछे है यार सारे बैठे वह देखो रेश्टरांट बगार है तो आप बैड़ सकते हो यार एंजोय कर सकते हो बीर पी सकते हो इतना एक्सपैंसिव तो नहीं है लेकिन फिर भी रेश्टर में जाओगे तो थोड़ा लगे गई आपको चार्जिस पर तहीं है तो यह चीज़ है बैशेंटर की